Class-10th के चैप्टर 14 का जो एग्जाम्पल 5 है, क्वेश्चन में हमसे बोला गया है a survey conducted on 20 households in a locality by a group of students resulted in the following frequency table for the number of family members in a households, find the mode of the data. Question में हमसे बोला गया है कि एक स्टूडेंट्स के ग्रुप ने जो है एक सर्वे किया जिसमें उन्होंने 20 घरों के फैमिली मेम्बर्स का डाटा इकट्ठा किया है, ठीक है, और उसके हिसाब से यहाँ पर जो है एक टेबल दे दिया गया है। हमें उस टेबल के लिए मोड फाइंड करना है। तो ऊपर वाला जो कॉलम है इसका, उसमें फैमिली साइज़ है, यानी कि किस फैमिली में कितनी फैमिली में कितने सदस्य हैं, और नीचे जो है नंबर ऑफ फैमिलीज़ दे रखी हैं। नंबर ऑफ फैमिलीज़ यानी कि 7 फैमिलीज़ ऐसी हैं जिनका फैमिली साइज़ जो है 1 से लेकर 3 तक है, और 8 फैमिलीज़ ऐसी हैं जिनका फैमिली साइज़ 3 से 5 है, और 2 फैमिली ऐसी हैं जिनका फैमिली साइज़ 5 से 7 है। इसी तरीके से पूरा टेबल यहाँ पर हमें गिवन है, हमें इसका मोड फाइंड करना है। अब देखिए मोड फाइंड करने के लिए जो जो चीज़ें हमें चाहिए होती हैं पहले हम उनको निकाल लेते हैं और फिर इसका मोड फाइंड कर लेते हैं। देखिए हमें ये मालूम है जो मोड होता है, तो मोड का जो फॉर्मूला होता है वो होता है L plus F one minus F zero upon two F one minus F zero minus F two और मल्टीप्लाई एच, ठीक है, ये उसका फॉर्मूला होता है। तो ये सारी चीज़ें हमें चाहिए होंगी, तो सबसे पहले हम इन्हीं को निकाल लेते हैं। तो देखिए जब हम देखेंगे सबसे पहले एफ वन देखते हैं, तो एफ वन कितना हो जाएगा, जो सबसे बड़ी फ्रिक्वेंसी होती है वो एफ वन होता है। सबसे बड़ी फ्रिक्वेंसी यहाँ पर कितनी है, कितना है 8, तो एफ वन कितना हो जाएगा 8। उसके बाद हम देखते हैं एफ ज़ीरो। एफ ज़ीरो क्या होता है, सबसे बड़ी फ्रिक्वेंसी जो है उससे तुरंत पहले वाली जो फ्रिक्वेंसी होती है वो एफ ज़ीरो होती है, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा 7। उसके बाद एफ टू देखते हैं, तो एफ टू क्या होगा, जो सबसे बड़ी फ्रिक्वेंसी है उसके तुरंत बाद की जो फ्रिक्वेंसी है यानी कि 2, तो एफ टू कितना आ गया हमारे पास 2। अब यहाँ पर हम देखेंगे एल, एल क्या होता है, जो सबसे बड़ी फ्रिक्वेंसी होती है उसके सामने की जो क्लास होती है उसकी जो लोअर लिमिट होती है वो क्या हो जाएगा एल, यानी कितना आ जाएगा 3। एच कितना होता है, जितना इनमें डिफरेंस चल रहा होता है, तो 1 से 3, 3 से 5, 5 से 7, 7 से 9, 9 से 11, तो 2 2 का डिफरेंस चल रहा है, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा 2, ठीक है। अब देखिए मोड निकाल लेते हैं, तो मोड का जो फॉर्मूला होता है, मोड का फॉर्मूला होता है L plus F one minus F zero upon two F one minus F zero minus F two और इंटू में एच। तो यहाँ से एल हम देख लेते हैं, एल हमारे पास कितना आया था 3, तो यहाँ पर आ जाएगा 3 प्लस एफ वन हमारे पास कितना था 8, तो यहाँ पर आ जाएगा 8 और माइनस एफ ज़ीरो कितना था 7, तो यहाँ पर 7 और अपॉन में 2 इंटू एफ वन कितना था हमारे पास 8 माइनस एफ ज़ीरो सेवन और माइनस एफ टू हमारे पास था 2 और इंटू में एच कितना था हमारे पास 2, ठीक है। तो यहाँ पर जब कैलकुलेशन हम करेंगे तो 3 ऐसी आ जाएगा, 8 में से 7 जा, चला जाता है तो बचता है आठ में से सात चला जाता है तो बचता है यहाँ पर वन और अपॉन में टू एट या सिक्सटीन होते हैं, माइनस सेवन ये नाइन हो जाएंगे, मल्टीप्लाई में टू। अब थ्री ऐसी रहेगा, प्लस वन की टू से करेंगे टू आ जाएगा, सोलह में से नौ जाता है तो कितना बच जाता है सेवन। थ्री को आप ऐसे ही रखेंगे, प्लस टू को जब सेवन से डिवाइड करेंगे तो हमें मिलेगा ज़ीरो पॉइंट टू एट सिक्स, और जब हम इन दोनों को ऐड कर देंगे तो हमें मिलेगा थ्री पॉइंट टू एट सिक्स। ये इसका मोड आ जाएगा, ठीक है, ये इसका आंसर आ जाएगा।